एक जो न्यू पपी ओनर हैं या जिन्होंने पहले कोई डॉग नहीं रखा, ठीक है, जो डॉग लेने जा रहे हैं, उनसे बहुत बड़ी गलती होती है, बहुत बड़ी गलती, ऐसी गलती जिसका खामियाजा आपको लाइफ टाइम तक भुगतना पड़ता है, चाहे जब तक डॉग आपके पास रहे तब तक, या आप डॉग को जब तक अपने पास रखते हैं तब तक, ठीक है। ये एक ऐसी गलती है जिससे आपका डॉग मर भी सकता है, या आप डॉग से इतने परेशान हो जाएंगे कि डॉग को खुद ही बाहर छोड़ देंगे। क्या वो गलती है, कैसे इससे बचा जाए, इसके बारे में हम डिटेल में बात करते हैं, और यदि ये गलती आपसे हो चुकी है तो कैसे इसको सुधारा जाए। नमस्कार दोस्तों, मैं आशा कर रहा हूँ आप और आपके पेट बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होंगे। यदि आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन बटन होगा उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि क्या होता है, आप सब्सक्राइब कर लेते हो लेकिन बेल आइकन बटन प्रेस नहीं करते हो तो उससे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंच पाता। तो नई नई अपडेट के लिए, नई नई जानकारी के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाइए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए इस चैनल को। तो हम बात कर रहे हैं चीपेस्ट फूड के बारे में। डॉग को काफ़ी ऐसे लोग हैं जो ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते या जो नहीं कर सकते, वो अपने डॉग को एकदम चीप क्वालिटी का फूड खिलाते हैं। अब उससे क्या क्या प्रॉब्लम आती है इस चीज़ को समझना पड़ेगा। उससे इतनी बड़ी प्रॉब्लम भी आ सकती है कि आपका डॉग आपके साथ नहीं रह पाएगा, मर भी सकता है। कैसे? सबसे पहले तो हम फूड को कंपेयर कर लेते हैं। एक फूड आता है जो 3 किलो का हम मान के चलते हैं, जिसकी प्राइस 4-5 हज़ार रुपये हम मान लेते हैं ओवरऑल। और एक फूड है जो 400-500 रुपये में 3 किलो मिल जाएगा। अब कहाँ तो 5,000 रुपये, कहाँ 500 रुपये। अब बहुत सारे लोग होंगे यार, जो चीज़ हमें 500 रुपये में मिल रही है उस फूड के लिए हम 5,000 क्यों खर्च करें। बात भी सही है, लॉजिकल वाला क्वेश्चन है ये तो, ठीक है। अब इस चीज़ को समझना होगा, जब आप एक फूड लेने जाते हो, dog food, readymade dog food, तो आप उसे पैकेट पे देखना, उस पर लिखा होता है कि ये किस किस चीज़ से बना हुआ है और किस क्वालिटी का इसमें मटेरियल यूज में लिया गया है। जैसे वेजिटेबल्स dog food है, उसके अंदर लिखा आता है कि भैया इसमें इस क्वालिटी की वेजिटेबल्स, ये वेजिटेबल्स डाली गई हैं। या नॉन वेज वाला जो फूड है उसमें लिखा आता है कि इसमें इस क्वालिटी का चिकन या मटन डाला गया है, ठीक है। अब क्या होता है कि जो एक्सपेंसिव फूड आते हैं उनके अंदर अच्छी क्वालिटी का फ्रेश वेजिटेबल्स या फ्रेश चिकन डाला जाता है, ठीक है, काफ़ी एक्स्ट्रा चीज़ें उसमें डाली जाती है, इसलिए उसकी प्राइस ऑटोमेटिक हाई हो जाती है। और जो चीप फूड है उसमें वेस्टेज डाला जाता है, जैसे सड़ी गली सब्जियां है ना, या वो चिकन जो काफ़ी पुराना हो, काफ़ी ऐसा चिकन जो बीमारी से मरा हो उसको डाल दिया गया हो काट के, है ना, इस टाइप की चीज़ें डाल दी जाती हैं, तो वो पूरा वेस्टेज होता है।
अब आपको समझना होगा, जैसे मैं मेरा एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, मैं वेजिटेरियन हूँ, मैं मार्केट जाऊँगा वेजिटेबल्स ख़रीदने अपने खाने के लिए, तो मैं सबसे पहले क्या देखूँगा जाके कि भैया फ्रेश वेजिटेबल्स चाहिए मुझे, ठीक है, और अच्छी वेजिटेबल्स चाहिए, मैं कोई सड़ा गला वेजिटेबल्स घर में लेके नहीं आऊँगा, ठीक है। तो जब हम अपने लिए अच्छा खाना ढूंढते हैं, जो नॉनवेज खाते हैं वो अपने लिए अच्छा नॉनवेज ढूंढते हैं, तो हम अपने डॉग को ख़राब खाना कैसे खिला सकते हैं? नहीं खिलाना चाहिए ना। हम वेजिटेबल्स घर में लाए, मैं वेजिटेबल्स घर में लाता हूँ, जैसे गाजर है मेरे पास, तो मैं सोचूंगा यार डॉग को गाजर दूँ, तो मैं सबसे पहले एक अच्छी गाजर देखूंगा, उसको धो के अच्छे से फिर अपने डॉग को दूंगा। लेकिन जो रेडीमेड फूड हैं, जो एकदम चीप फूड हैं, हमें मालूम ही नहीं पड़ता कि उनमें कितना ज़्यादा जो वेस्टेज है खाना वो आ जाता है। अब एक चीज़ मैं हाईलाइट करना चाह रहा हूँ कि हर चीप फूड ख़राब भी नहीं होता। तो यदि आप कोई चीप फूड लेना भी चाह रहे हो तो पहले उसको चेक कर लेना, उसके रिव्यू कैसे हैं। ऑनलाइन आप पढ़ सकते हो, है ना, कि किस किस चीज़ का यूज़ में लिया गया है इसको बनाने में, ठीक है। आप ऑफलाइन या लोगों से उनका ओपिनियन पूछ सकते हो जो इस dog food को यूज़ में ले रहे हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है, कुछ dog food ऐसे हैं जो इंडिया में बन रहे हैं तो उनकी प्राइस थोड़ी कम हो जाती है, तो वो काफ़ी अच्छे dog food माने जाते हैं। लेकिन मैं ज़्यादा उन चीज़ों के बारे में बात कर रहा हूँ जो बहुत ही ख़राब फूड होते हैं, बहुत ही सस्ते फूड होते हैं, ठीक है। तो लोग क्या होते हैं कि मैंने बताया ना, दो तरह के लोग होते हैं। जो एक तो होते हैं जो पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, तो उनसे हाथ जोड़ के विनती है कि भाई आप डॉग मत लो। और एक होते हैं जो पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते, उनकी पॉकेट अलाउ नहीं करती, लेकिन वो बहुत बहुत बड़े डॉग लवर हैं। तो उनके लिए ये एडवाइस है कि अगर आप ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते तो मैंने जैसे बताया कि कुछ ऐसे फूड भी हैं जो काफ़ी बजट फ्रेंडली हैं, लेकिन उनके रिव्यू चेक करके आप डॉग को देना, या फिर आप पूरी तरीके से होममेड फूड पे शिफ्ट हो जाइए, वो ज़्यादा सही रहेगा आपके डॉग के लिए, ठीक है। अब इस चीज़ को समझना पड़ेगा कि क्या क्या प्रॉब्लम आती है। तो दो केस होते हैं, या तो आपका डॉग बहुत ही बहुत ज़्यादा वीक हो जाएगा, बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर होता चला जाएगा। आप देखेंगे यार पर डे मेरा जो डॉग है वो कमज़ोर क्यों होता जा रहा है। दूसरा केस बनता है कि आपका डॉग बहुत ही ज़्यादा ओवरवेटेड हो जाएगा, फिर उसमें हिप डिप्लेशिया और हार्ट अटैक की प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। अब इन दोनों केस में एक चीज़ है जो समान रहेगी, वो क्या, इन डॉग की बॉडी से स्मेल आने लग जाएगी, डॉग गंदगी में मुंह मारने लग जाएगा। जब आप वॉक पे ले जाएंगे तो गोबर में मुंह मारेगा, है ना, कई कई बार अपना स्टूल जो होता है पोटी करके खाने लगेगा, तो आपको भी बड़ा गिल्टी फील होगा, यार हमारा डॉग कितनी गंदी हरकत कर रहा है, आप नहीं चाहोगे। तो कई कई लोग होते हैं जो परेशान होकर अपने डॉग को किसी को दे देते हैं या बाहर छोड़ देते हैं, ऐसी भी प्रॉब्लम आ जाती है। या कई कई बार उनका डॉग बच ही नहीं पाता। तो सबसे बड़ा रीज़न यही होता है चीपेस्ट फूड खिलाने का, जो एकदम गंदा फूड है, जो जिसमें वेस्टेज इस्तेमाल किया गया है बनाने के लिए।
ठीक है। तो हमें चीपेस्ट फूड, या चीपेस्ट मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि जो सस्ते सस्ते जो dog food आते हैं उनमें काफ़ी वेस्टेज चीज़ों का यूज़ में लिया जाता है। कुछ अच्छे भी आते हैं तो हम उनकी बात नहीं कर रहे हैं, हम ख़राब फूड की बात कर रहे हैं। तो जो ख़राब फूड आप खिलाते हो तो उसके अंदर इस तरीके की चीज़ें आती हैं वेस्टेज, जिससे आपके डॉग को प्रॉब्लम देती हैं। तो आप नहीं चाहोगे कि आपके डॉग को ये सारी प्रॉब्लम आए। अब मान लो कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें नॉलेज नहीं है, जो देते आ रहे हैं dog food, अब देख के कि यार चलो ठीक है 200-300 का मिल रहा है, 5-5 किलो तो हम दे देते हैं, 3-3 किलो मिल रहा है तो हम दे देते हैं, ठीक है ना, डॉग का पेट ही तो भरना है। अब ये वीडियो देख के यदि उनको अपनी गलती का एहसास हो गया तो आप किस तरीके से अपनी गलती सुधारें। तो एकदम सडनली dog food बंद नहीं करना, एक वीक का टाइम लेना है। एक वीक के अंदर अंदर धीरे धीरे आपको dog food बंद करना है। उसके बाद जैसा मैंने बताया एक्सपेंसिव फूड ला सकते हो तो ठीक है, है ना। अदरवाइज जो जिस dog food के रिव्यू अच्छे हैं आप वो खिलाओ। यदि वो भी आप नहीं खिला पा रहे हैं तो सीधी सी बात है आप होममेड फूड पे शिफ्ट हो जाइए। लेकिन जैसे ही आपने dog food पूरी तरीके से बंद किया जो पुराना ख़राब वाला था, उसके बाद डॉग का बॉडी वेट चेक कीजिए, फिर उसकी प्रॉपर डिवॉर्मिंग करवाइए। उसके बाद ही आपको दूसरी चीज़ पे शिफ्ट करना है, चाहे होममेड फूड हो चाहे रेडीमेड फूड हो। फिर उसमें मल्टीविटामिन, कैल्शियम्स ये ऐड करने हैं, ठीक है, अपने वेट से पूछ के, तब कहीं जाके आपका डॉग रिकवर होगा और फिर से वो हेल्दी डॉग बनेगा। क्या होता है, ये जब प्रॉब्लम आती है ना डॉग का गंदगी खाने की, गंदगी में रहने की, तो काफ़ी लोगों का ड्रीम टूट जाता है। काफ़ी लोग यूट्यूब पे देखते हैं यार डॉग कितने अच्छे से बेड पे बैठा हुआ है, सोफ़ा पे बैठा हुआ है, है ना, उसका ओनर उसको कितनी तरीके से अच्छे तरीके से प्यार कर रहा है। तो फिर वो लोग जिन लोगों के साथ ये प्रैक्टिकली ये हो रहा है कि डॉग उनका गंदा रह रहा है, तो वो सोचते हैं यार यूट्यूब पे तो खाली कुछ देर के लिए डॉग को साफ़ सुथरा कर दिया जाता है, बाकी सारे डॉग गंदे होते हैं। ऐसा नहीं है, डॉग बहुत ही साफ़ सुथरे तरीके से रहते हैं, बहुत अच्छे तरीके से रहते हैं। हाँ, आपने उसको गलत तरीके से रखा है तो आप उसको चेंज कीजिए, ठीक है। तो मैंने ये जो वीडियो बनाई है ये इस अवेयरनेस के लिए बनाई है। मेरा मकसद किसी भी फूड कंपनी को बदनाम करने का नहीं है। ये वीडियो सिर्फ इसलिए बनाई गई है कि आपके डॉग के पास कोई गलत फूड, कोई ख़राब फूड ना पहुंच जाए, ठीक है। कोई कन्फ्यूजन है, कोई डाउट होता है आपको, या कुछ समझ में नहीं आ रहा कि यार मुझे मेरे डॉग को किस तरीके से रखना है या क्या फूड देना है, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और जो लोग न्यू पपी लेने जा रहे हैं या उन्हें पता नहीं है कि डॉग को कैसा खाना देना है, उन तक ये वीडियो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, ताकि वो पहले ही सतर्क हो जाएं और यदि उनसे गलती हो चुकी है तो वो अपनी गलती सुधार लें। इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। इस चैनल पे आपको डॉग से रिलेटेड नई नई अपडेट मिलती रहेंगी, तो बने रहिए इस चैनल के ऊपर और ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोस को शेयर करते रहिए। और डॉग वर्सेस डॉग वाली मेरी जो प्लेलिस्ट है उसको जाके ज़रूर चेक कीजिए। उसमें मैंने कंपेयर किया है डॉग को वाइल्ड एनिमल्स के और डॉग वर्सेस डॉग को भी मैंने कंपेयर किया है कि कौन सा आपके लिए अच्छी चॉइस हो सकती है। तो एक बार वो प्लेलिस्ट जाके ज़रूर चेक कर लेना।